अब्दुल कलाम भारत के ग्यारहवें और पहले गैर राजनीतिज्ञ राष्ट्रपति रहे, जिनको ये पद तकनीकी एवं विज्ञान में विशेष योगदान की वजह से मिला था। वे एक इंजीनियर व वैज्ञानिक थे। कलाम जी 2002-07 तक भारत के राष्ट्रपति भी रहे। राष्ट्रपति बनने के बाद कलाम जी सभी देशवासियों की नज़र में बहुत सम्मानित और निपुण व्यक्ति रहे हैं। कलाम जी ने लगभग चार दशकों तक वैज्ञानिक के रूप में काम किया है। वे बहुत से प्रतिष्ठित संगठन के व्यवस्थापक भी रहे हैं। कलाम जी का जन्म 15 अक्टूबर 1931 को धनुषकोडी गांव, रामेश्वरम, तमिलनाडु में मछुआरे परिवार में हुआ था। वे तमिल मुसलमान थे। इनका पूरा नाम डॉक्टर अवुल पाकिर जैनुलाब्दीन अब्दुल कलाम है। इनके पिता का नाम जैनुलाब्दीन था। वे एक मध्यम वर्गीय परिवार के थे। इनके पिता अपनी नाव मछुआरों को देकर घर चलाते थे। बालक कलाम को भी अपनी शिक्षा के लिए बहुत संघर्ष करना पड़ा था। वे घर घर अखबार बांटते और उन पैसों से अपने स्कूल की फीस भरते थे। अब्दुल कलाम जी ने अपने पिता से अनुशासन, ईमानदारी एवं उदार स्वभाव में रहना सीखा था। इनकी माता जी ईश्वर में असीम श्रद्धा रखने वाली थी। कलाम जी के तीन बड़े भाई व एक बड़ी बहन थी। वे उन सभी के बहुत करीब रिश्ता रखते थे। अब्दुल कलाम जी की आरंभिक शिक्षा रामेश्वरम एलिमेंट्री स्कूल से हुई थी। 1950 में कलाम जी ने बीएससी की परीक्षा एस्ट जोसेफ्स कॉलेज से पूरी की। इसके बाद उन्नीस सौ चौवन सत्तावन में Madras institute of technology MIT से एरोनॉटिकल इंजीनियरिंग में डिप्लोमा किया। बचपन में उनका सपना फाइटर पायलट बनने का था, लेकिन समय के साथ ये सपना बदल गया। उन्नीस सौ अट्ठावन में कलाम जी D T D N P में तकनीकी केंद्र में वरिष्ठ वैज्ञानिक के रूप कार्य करने लगे। यहाँ रहते हुए ही इन्होंने प्रोटोटाइप होवरक्राफ्ट के लिए तैयार वैज्ञानिक टीम का नेतृत्व किया। करियर की शुरुआत में ही अब्दुल कलाम जी ने इंडियन आर्मी के लिए एक स्मॉल हेलीकॉप्टर डिजाइन किया। उन्नीस सौ बासठ में अब्दुल कलाम जी रक्षा अनुसंधान को छोड़ भारत के अंतरिक्ष अनुसंधान में कार्य करने लगे। उन्नीस सौ बासठ से बयासी के बीच वे इस अनुसंधान से जुड़े कई पदों पर कार्यरत रहे। उन्नीस सौ उनहत्तर में कलाम जी इसरो में भारत के पहले एस एल वी तीन रोहिणी के समय प्रोजेक्ट हेड बने। अब्दुल कलाम जी के नेतृत्व में उन्नीस सौ अस्सी में रोहिणी को सफलतापूर्वक पृथ्वी के निकट स्थापित कर दिया गया। इनके इस महत्वपूर्ण योगदान के लिए उन्नीस सौ इक्यासी में भारत सरकार द्वारा इनको भारत के राष्ट्रीय पुरस्कारों में से एक पद्म भूषण से सम्मानित किया गया। अब्दुल कलाम जी हमेशा अपनी सफलता का श्रेय अपनी माता को देते थे। उनका कहना था उनकी माता ने ही उन्हें अच्छे बुरे को समझने की शिक्षा दी। वे कहते थे, पढ़ाई के प्रति मेरे रुझान को देखते हुए मेरी माँ ने मेरे लिए छोटा सा लैंप खरीदा था, जिससे मैं रात को ग्यारह बजे तक पढ़ सकता था। माँ ने अगर साथ न दिया होता तो मैं यहाँ तक न पहुँचता। उन्नीस सौ बयासी में वे फिर से रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन के डायरेक्टर बन गए। इनके नेतृत्व में integrated guided missile development programme को सफलतापूर्वक शुरू किया गया। अग्नि, पृथ्वी व आकाश के प्रक्षेपण में कलाम जी ने बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। सन उन्नीस सौ बानवे में एपीजे अब्दुल कलाम जी रक्षा मंत्री के विज्ञान सलाहकार तथा सुरक्षा शोध और विकास विभाग के सचिव बन गए।
वे इस पद में 1999 तक कार्यरत रहे। भारत सरकार के मुख्य वैज्ञानिकों की लिस्ट में इनका नाम शामिल है। सन उन्नीस सौ सत्तानवे में एपीजे अब्दुल कलाम जी को विज्ञान एवं भारतीय रक्षा के क्षेत्र में योगदान के लिए भारत के सबसे बड़े सम्मान भारत रत्न से सम्मानित किया गया। सन 2002 में कलाम जी को भारतीय जनता पार्टी समर्थित एनडीए घटक दलों ने राष्ट्रपति के चुनाव के समय अपना उम्मीदवार बनाया था, जिसका सबने समर्थन किया और 18 जुलाई 2002 को एपीजे अब्दुल कलाम जी ने राष्ट्रपति पद की शपथ ली। कलाम जी कभी भी राजनीति से नहीं जुड़े रहे, फिर भी वे भारत के सर्वोच्च राष्ट्रपति पद पर विराजमान रहे। जीवन में सुख सुविधा की कमी के बावजूद वे किस तरह राष्ट्रपति के पद तक पहुंचे, ये बात हम सभी के लिए प्रेरणास्पद है। आज के बहुत से युवा एपीजे अब्दुल कलाम जी को अपना आदर्श मानते हैं। एपीजे अब्दुल कलाम को बच्चों से बहुत अधिक स्नेह है। वे हमेशा अपने देश के युवाओं को अच्छी सीख देते रहे हैं। उनका कहना है, युवा चाहे तो पूरा देश बदल सकता है। देश के सभी लोग उन्हें मिसाइल मैन के नाम ने संबोधित करते हैं। डॉक्टर एपीजे कलाम को भारतीय प्रक्षेपास्त्र में पितामह के रूप जाना जाता है। कलाम जी भारत के पहले ऐसे राष्ट्रपति हैं जो अविवाहित होने के साथ साथ वैज्ञानिक पृष्ठभूमि से राजनीति में आए हैं। राष्ट्रपति बनते ही एपीजे अब्दुल कलाम ने देश के एक नए युग की शुरुआत की जो कि आज तक आयाम है। राष्ट्रपति पद छोड़ने के बाद Kalam ji Indian Institute of Space Science and Technology Thiruvananthapuram के चांसलर बन गए। साथ ही अन्ना यूनिवर्सिटी के एरोस्पेस इंजीनियरिंग कॉलेज में प्रोफेसर बन गए। इसके अलावा उन्हें देश के बहुत से कॉलेजों में विजिटिंग प्रोफेसर के रूप में बुलाया जाता रहा। 27 जुलाई 2015 को शिलोंग गए थे। वहां आईआईएम शिलोंग में एक फंक्शन के दौरान अब्दुल कलाम साहब की तबीयत खराब हो गई थी। वे वहां एक कॉलेज में बच्चों को लेक्चर दे रहे थे, तभी अचानक वे गिर पड़े, जिसके बाद उन्हें शिलोंग के हॉस्पिटल में एडमिट कराया गया और उनकी स्थिति नाजुक होने के कारण उन्हें आईसीयू में एडमिट किया गया, जिसके बाद उन्होंने अपनी अंतिम सांसें ली और दुनिया को अलविदा कह दिया। इस दुखद खबर के बाद सात दिन के राजकीय शोक का ऐलान किया गया। चौरासी वर्ष की आयु में उन्होंने दुनिया को अलविदा कह दिया। मृत्यु के बाद 28 जुलाई को उन्हें गुवाहाटी से दिल्ली लाया गया, जहां उन्हें दिल्ली के घर में आम जनता के दर्शन के लिए रखा गया। यहां सभी बड़े नेता ने आकर उन्हें श्रद्धांजलि दी। इसके बाद उन्हें उनके गांव एयरबस के द्वारा ले जाया गया। 30 जुलाई 2015 को कलाम जी का अंतिम संस्कार उनके पैतृक गांव रामेश्वरम के पास हुआ।